यूपी के बाहु बली नेता अतिक अहमत को आमदबाद लाया गया आमदबाद एरपोर्ट पर यूपी के बाहु बली नेता अतिक अहमत पहुंचे हैं यहां पर अतिक अहमत जो है वो यहां पर पहुंचे हैं बाहु बली नेता है कई सारे हत्या के मामले उन पे दर्ज है किनैपिंग के मामले दर्ज है साथ ही जेल में पिटाई का मामला भी उन पर दर्ज है तो आज सुप्रीम कोट के आदेश के बाद अतिक एहमद को एहमदबाद की साबरमती सेंट्रल जेल में ले जाया जाएगा यहां पर आप देख सक कोट ने 23 तारिक को यह आदेश दिया था आप देख सकते हैं फूल पहना के यहां पर स्वागत किया गया फूल फेक रहा है जो उनके समर्थक है बड़ी तादाद में उनके जो समर्थक है वो यहां पर पहुंचे हुए हैं कई सारे पुलीस की बात की जाए तो पुलीस आरोप है राजू पाल की हत्या का उन पे आरोप है आप देख सकते हैं कड़े सुरक्षा इंतिजामात के बीच में अतिक एहमदाबाद की साबरमती सेंट्रल जेल में ले जाया जा रहा है एहमदाबाद पुलीस भी यहां पर मौजूद है साथ ही यूपी पुलीस के तीन अतिक एहमद की पतनी हमारे साथ मौजूद है आमदाबाद एरपोर्ट पर वो आय हुए है यहां से उनको साबरमती सेंट्रल जेल में ले जाया जा रहा है क्या कहेंगे आप उपर वाली की मर्जी है आप लोग की दोआ रही तो अच्छे से रहेंगे लेकिन उन पर कई सार और कोई बात नहीं है ऐसी क्या कहेंगे आमदाबाद सेंट्रल जेल में उनको लाया जा रहा है आप उनको सुरक्षित मानते हैं यहां पे सुप्रीम कोट ने यह आदेश दिया है हमने यूपी के सरकार से भी और यहां के सरकार से भी उनके सुरच्चा की मांग की है और वो पादचीत हुई कुछ नहीं बस ऐसे घर की बाते हुई पुलीस वालों ने बात करने दिया आपको जी जी बिल्कुल यहां पे उनकी वाइफ यहां पर पहुंची हुई है अतिक आहमत की पत्नी और साथ ही जो साबरमती सेंटरल जील में उनको ले जाया गया कैमरा पर सनुज ।